जैश्री राधे, पुजेश्री सद्गुर्दे भगवान के चरणों में प्रणाम परम पुजेश्री बालकृष्ण दाज्जी महराजी का जीवन चरित्र मंडलेश्वर गमन तथा भावावेश प्रारंब सन 1946 भक्त वरंद के आग्रे से पुनश्च मंडलेश्वर जानने का अफसर प्राप्त हुआ वहाँ से मार्ग व्याय आ गया और श्री महराजी मुझे साथ लेकर मंडलेश्वर पहुँच गई भक्त वरंद में आनंद की लहर दोड़ गई श्री महराजी के आग्मन का समाचार सुनकर गाओं गाओं से भक्त वरंद उनके दर्शनों के लिए आने लगे अब की बार श्री महराजी का निवास अब की बार श्री महराजी का निवास श्री मांगी लाल जी के घर पर ही रहा नित्य रात्री में संकीर्तन उच्चिस्वर से होता था यथा समय ससंग भी होता ही था श्री महराजी का उद्देश्य कभी भी प्रचार प्रसार का नहीं रहा अतहिनित्य प्रती होने वाले संकीर्टन वे ससंग में सरल भावुक एवं जिग्यासु भक्त जन्नों को ही प्रवेश प्राप्त था श्री महराजी के प्रति समर्पित द्रड भावना वाले भक्त वरंद ही उपस्तित रहने से संकीर्तन वे सस्संग में एक अपूर्व आनंद छा जाता कोई प्रेम विभूर हो जाता और किसी किसी सोभाग गेशाली को कुछ अनुभूती भी प्राप्त होती इस दिव्य वातवरण में श्री महराजी की किरपा से कईयों के जीवन में अपरिवर्तनिय मोड आया और कई जीवन लक्षे के पत पर द्रड़ वरती हुए कईयों ने अपने जीवन धन्य कर लिए श्री महराजी कई भक्त परिवारों के परम आत्मिय बन चुके थे वे सब बारी-बारी से उनको अपने यहां आमंतरित करते उनके प्रेम आगरह को स्विकार कर श्री महराजी उनके यहां जाते तो वे अपने को परम सोभागे शाली समझते और उनका घर आनंद के वातवन से भर जाता संध्या समय भक्त वरिंद सहित श्री महराजी नर्मदा तटके इकांत स्थल पर जाकर बैठते कुछ विनोध हास परिहास मैं चर्चा चलती परन्तु वह भी लक्षे से हटकर कभी नहीं होती थी आपकी परतेक चेश्टा त्याग वैराग्य वै अनुराग से भरी हुई होती तथा साधक को लक्षे की प्रेड़ना ही प्रदान करती थी वियवहारिक चर्चा आपको सेहन ही नहीं होती थी अपने संपर की जनों में सदा सांसारिक वरतियों से हटाने की चेश्टा आप करते रहते इसलिए इस परिकर को लेकर कुछ लोगों के मन में इर्शा भाव भी रहता वे निंदा का आश्रले समाज में कुछ उल्टी सीधी बातें फैलाते रहते परंतु श्री महराज जी के सामने आकर कुछ कहने का सहस इन लोगों का कभी नहीं हुआ इन में कुछ वकील लोग भी सम्मिलित थे जो सदा परिकर को हानी पहुचाने का प्रियास करते सत्ते से टकरा कर आज तक कौन विजई हुआ है अपराद का परिणाम भोगना ही पड़ता है वे इनहें ही नीचा देखना पड़ता है श्री महराज जी के दिव्य वातवरण के नशे में चूर रहने वाले भक्तों को ना इन बातों की परवा थी ना ही उनके और ध्यान देने के लिए समय ही था वे तो श्री महराज जी के अनुराग में एक छत्र सामराज्य में मस्त रहते निर्भै रहते सदा सत्संग कीर्टन की धूम रही जाती एक दिन श्री महराज जी संध्या समय अपने कुछ भक्तों के साथ करुणा शंकर जी दूबे के घर गए उनके प्रती दूबे जी की तथा उनके परिवार की सराहनिय श्रद्धा थी ग्रिश्म का मौसम होने से सब दूसरी मंजिल की चत पर बैठे हुए थे वातवर्ण शांत था सहशा श्री महराज जी मुरली बाज रही मधुवन में आम की डारी कोयल एक बोले बावरी राधा वनवन डोले गुँज उठी तृभुवन में मुरली बाज रही मधुवन में इस पद को बार-बार गाने लगे गाते गाते श्री महराज जी की सिति गंभीर हो गई नित्रों से अश्रु परवा होने लगा धीरे धीरे को स्वस्त होकर जाने के लिए उठ खड़े हुए जैसे तैसे ग्रह द्वार तक ही पहुँचे होंगे कि भावविष्ट हो गए असमर्थता वश बाहरी चबूतरे पर बैठ गए सहसा शरीर ढूलक पड़ा कुछ समय उपरांत प्रकरति स्थित हुए और निवास स्थान पर लोट आए नंदगाओं से विरंदवन आने के पश्चात प्रथम भाववेश यहीं से प्रारंब हुआ एक दिन आप कुछ भक्तों सहित मेरे घर महेश्वर आए वहां से भक्त जनों को साथ ले नर्मदा तट पर घूमने गए सुन्दर घाटों को देखती ही प्रसन हुए कहने लगे कुछ महीनों पूर्व इन घाटों को मैं स्वपन में देख चुका था नर्मदा का विशाल पाट अगाध जलराशी घाटों की सीड़ियों से टकराती हुई लहरे भरमनार्थ जलराशी पर तैरती हुई नोकाई यह सब देख कर श्री महराज जी की इच्छा नोका भ्रमन करने की हुई ततकाल नोका आ गई और भक्त वरंद सहित श्री महराज जी नोका पर आरूड हुए किनारे को छोड़ नाव नर्मदा के गहरे जल में मंद मंद गमन करने लगी श्री महराज जी नोका मध्य से घाटों का सौंदर्य देखते जा रहे थे विशाल रमनिये अत्यंत उचे उचे घाटों के सोपानों पर जल भरे घट सिर पर रखे मंद मंथर गती से उपर चड़कर जाने वाली पनीहारियां उनके लहराते हुए रंग बिरंगे वस्तराभरण पावों में मंद ध्वनी करती हुई पाई ले उपर से रिक्त घट लिये हुए दृत गती से उतरने वाली पनीहारियां उनकी वह चंचल चपल गती इस संपुन द्रश्य को देखकर श्री महराजी किसी अद्वित्य सामराजी में खो गए आपके भाव सामराजी में गोकुल ग्राम ही प्रकट हो गया और एक दिव्वे मतता में चूर दीखने लगे धीरे धीरे आपने गोकुल गाउं का अनुठा वर्णन करना प्रारंब कर दिया नौका मंद गती से चल रही थी भक्त वरंद नीरवता में श्री महराजी के मुकसे निसरित उस पियोश वाने का एकागरता से पान कर रहे थे किसी को समय का भान न रहा नाव कितनी दूर निकल गई इसका भी विचार नहीं आया श्री महराजी वर्णन करने में तनमे थे मध्य मध्य भाव विभो रिस्ति हो जाती कुछ देर चुब बैठे रहते पुनेह वर्णन करना प्रारंब कर देते वर्णन करते करते आपने एक पद मंद मंद स्वर में गाना प्रारंब कर दिया उस मधुर स्वर में समीपस्त सभी एकागर चित्त से सुन रहे थे पद गाते गाते आप भावविष्ट हो नोका में ही मूर्चित हो गए मैंने धीरे से श्री महराजी का मस्तक अपनी गोद में ले लिया मातंगेश्वर घाट पर नोका लगा दी गई हम लोगों ने धीरे से श्री महराजी को उठा कर नम्रदा तटवर्ती पुलिन पर लाकर लिटा दिया और बाहाए ग्यान होने की प्रतिक्षा करने लगे संध्या हो चुकी थी धीरे धीरे अंधकार प्रवेश कर रहा था शरद रितू होने से हलका हलका शीतल समीर कुछ शीत का बोध करा रहा था साथ बच चुके थे अंधकार बढ़ता जा रहा था श्री महराजी को बालुका पर मुर्चित पड़े हुए दो घंटे व्यतित हो चुके थे परन्तु बाहाए ग्यान होने के कोई चिन प्रतीत नहीं हो रहे थे रात्री के दस बच गे शीत बढ़ रहा था एक घंटा और प्रतिक्षा की परन्तु बाहाए ग्यान होने के कोई लक्षन दिखाई नहीं दिये श्री बाबु लाल जी ब्रजवासी साथ में ही थे वे अपने घर से चार पाई ले आए घार से 20-25 सीड़िया चड़ने पर एक तिवारी थी श्री महराज जी को चार पाई पर लिटा कर तिवारी में ले गए हम सब आसपास बैठकर उनकी मूर्चा भंग होने की प्रतिक्षा करने लगे यह वही स्थान था जहां श्री महराज जी का प्रतम बार सच्संग हुआ था रात अधिक होने पर सब लोग अपने अपने घरों के लिए बिदा हो गए केवल मैं वे मांगी लाल जी पास बैठे रहे धीरे धीरे संपून रात्री व्यतीत हो गई परन्तु उन्हें बाहई ग्यान नहीं हुआ अतह अब चिंता होने लगी श्री महराज जी को इतने समय की मूर्षा देखने का अवसर हमें पहले कभी नहीं आया था प्रातह काल के साथ बजे श्वास की गती में परिवर्तन आया रुक रुक कर दीद स्वास चलने लगा नेत्रों की पलके कुछ हिलने लगी हमेश्री महराज जी के बाहई ग्यान में आने की आशा होने लगी और एक टक्ष्री महराज जी की मुख मुद्रा निहारने लगे धीरे धीरे आपके अर्धोन मीलित नेत्र खुले वे नेत्र कौन कुछ इधर उधर जुकने लगे धीरे से आपने हाथ उठा कर एक उंगली ठोड़ी पर रख ली वे कुछ सोचते से रहे फिर इशारे से मुझे पास बुलाया मैं आपके मुक्के सन्निकट कान लगा कर सुनने लगा आपने धीरे से पूछा मैं कहां पर हूँ यह कौन सी जगए है मैंने कहा यह मातंग घाट है यह वही तिवारी है जहां आपका ससंग हुआ था यहां आप कई बार घुमने आ चुके हैं कुछ समय तक सोचने की पश्चात आपको सब इसमर्ण हो आया आप धीरे से उठकर बैठ गए और कुछ समय तक ऐसे ही चुप बैठे रहे श्री जी महाराज के मुख पर मतता दृष्टी गूचर हो रही थी पंद्रे घंटे हो गए थे कल से आपने ना कुछ खाया था ना पिया था काश्टवत मुर्षित पड़े हुए थे मैंने धीरे से आपको चलने के लिए कहा शरीर बहुत शितिल हो रहा था आप धीरे धीरे उठे और मंद मंद पग रखते हुए चलने लगे मैं एक और से आपकी बहाँ पकड़े साथ साथ चल रहा था और आपको श्री बाबुलाल जी के घर ले आया वहां कुछ अलपाहार तयार करवा कर आपको जलपान कराया तथा चाय पिलाई रात्री भर के भाव के खुमारी अभी तक बनी हुई थी कुछ विश्राम के बाद हम श्री महराजी को मंद ले श्वर ले आये जैश्री राध है कल हम सुनेंगे गाओं गाओं में संकीरतन